आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है में चैनल बेल स्टोरी टेलर पे और आज मैं आपके साथ लव आफियर का निक्स पाट लेक्ट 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 हैं चलिए उसे शुरू करते हैं गाइस लास्ट मैं अपने देखा था जैसे ही वींग लेंटूझी की देखता है वो यहां पर बदल गया था वो हेंगवन चुन में बदल जाता है और वींग यहां पर शोक रहा जाता है कि यह लेंटूजी जिससे मिला करता था ये हेंगनचुन है ये लवांगची है ये उसका शेजन है ऑः शिट कितना लेन्थूजी को ठंक किया करता था इसकी आखों में वो फ्लेश पेक आता है कि किस niego लेन्थूजी ने उसे बचाया था किस तरह से चूएनी के साथ हमेशा उसे लेंटूजी दिखा करता था और इसे याद आता है कि जो लेंटूजी था इसे तब भी दिखा था जब कोई से किस करके भाग गया था इसे लेंटूजी हर जगा देखता था जहां पर भी हेंगवणचन नहीं होते थे लेंटूजी इसके साथ होता था यह पर विंड शोक्ट था वो हैंगवन जुन को देखता रह जाता है हैंगवन जुन बहुत जल्दी से अपने अंकल और अपने ब्रदर और बागी लेंड को भी वो फटा फट से उन तितलियों के द्वारा मैसेज भीज देते हैं कि यहाँ पर खत्रा है सारे लोग भागे भागे वहाँ पर आ जाते हैं मिंट से पहले पलक जपकते ही सारे के सारे लोग अपने spiritual weapon अपनी तलवारों पे उड़ते हुए महा जाते हैं यहाँ पर सारे भगदर मच्टरी होती है और वो जटके से दर्वासे को खोल देते हैं पाइवुजियन जो था वो वींग को पकड़े हुए था यहाँ पर हुआ चंग जो कि बहुत ज़्यादा गुस्से में आ रहा था और वो यहाँ पर शीलियन को ढूणने के लिए इदर उदर निकल चुका था उसके बाद यहाँ पर सामने मूरन आता है और उसके बाद सामने वनकर्शिंग आता है यहाँ पर लूओ भिंगे भी आ जाता है और शेंचिंचियू भी सब अपनी अपनी फर्मेशन ले ले लेते हैं और जो जुशू भी इन सब को बहुत गुसा आ रहा था कि शेलियन को इसने कहाँ चुपाया है वो सारे सारे अपने स्पृच्छल वेपन और अपनी तलवारे लेके रैड़ी थे वो किसी पीशन बाइवुजियन का सर काट सकते थे वो बाइवुजियन से शेलियन को वापस देने के लिए बार-बार बोलते हैं लेकिन बाइवुजियन भी कच्छा खिलाड़ी नहीं था उसे चोट लगी हुई थी लेकिन वो उन लोगों के उपर चक्मा देकर वहां से भागना चाता था लेकिन तब ही जो हेंगवन चुन होते हैं वो अपनी तलवार को बाइवुजियन के इसफ़ार पेट में घुसेड़ देते हैं पेट में घुसेड़ने के बाद यहाँ पर बाइवुजियन को बहुत जादा धर्थ होता है वो लवांग ची की तरफ गुस्से में देखता है वांग जी जो की एकदम से फिर से भच्चे में चेंज हो जाता है वांग जी से लड़ाई नहीं हो पाती तो यहाँ पर वांग जी के सामने चू एनिंग आजाता है और चू एनिंग अपनी गुल्डन विलो वाइन्स को निगाल लेता है और वो उससे यहाँ पर बाइवुजियन पर हमला करने लगता है वांग जी की जो तलवार थी वो अभी भी उसके हाथों में थी और खुन से सनी हुई थी बाइवुजियन बहुत जादा उससे चोट आ गई थी लेकिन यहाँ पर वो किसी भी तरीके से अभी भी किवब करने के लिए तयार नहीं था उसने वींग का हाथ इतनी जोर से पकड़ा था कि वींग को तकलीफ होने लगी थी वींग चिलाता है लेकिन यहाँ पर बाइवुजियन उसे कहता है मैं आज मर भी जाओंगा तब भी मैं तो मारा हाथ नहीं छोड़ूँगा अगर तुम लोगों ने यहाँ पर धरा सबी मुझे तकलीफ दी उतना याद रखना मैं वींग को उससे जादा तकलीफ दूँगा और शीलियन तुम तो भूल गए वो मेरी कृफ्ट में है तब भी पीचे से हुआचंग आता है और उसके एंट्री इतनी धमाकेदार होती है कि उसने नाजाने कितनी तोड़ फोड़ करते वे वो आया था और वो जोर से यहाँ पर उसकी तरफ अपनी कटार फैक के मारता है यहाँ पर कटार जैसे ही सामने आती है इमिंग तो यहाँ पर उसके होश उट जाते हैं बाइवुजियन के वो इमिंग उसकी गर्दन काटते हैं वहाँ से पार हो जाती है बाइवुजियन की गर्दन उसकी कटार ने काट दी थी यहाँ पर सारे शोक्ट होते हैं वो शीलियन को बचा के लिया आया था शीलियन जो कि अभी भी उसके होश उड़े हुए थी उसे की नहीं आता भाई वुजियन को इतनी असानी से वाचंग ने मार डाला वाचंग को बहुत गुस्ता आगया था और वो यहाँ पर जैसे ही भाई वुजियन को बहुत जोरों से पकड़ा हुआ था यहाँ पर फटा फट भाग कर आकर हैंगवन जुन और चुवनिंग उससे वींग का हाथ हरलग करने की कोशिश करते हैं वींग यहाँ पर अभी भी उस प्यारे से लेंटूजी को देख रहा था लेंटूजी यहाँ पर वींग से पूछता है वींग तुम ठीक हो ना वींग जो की सदमे में था वो लेंटूजी बोले या शिजुन बोले या हैंगवन जुन बोले उसे नहीं समझ में आ रहा था, वो क्या बोले, वो भचका रहते हुए, कर्दन हिलाते हुए बोलता है, ठीक हूँ, तुजी, I mean शिजुन, मैं अपको क्या बोलू, तो यहां पर बड़े ही बुश्किल से, जो लेन तुजी था, वो आगे भड़ता है, वो अपनी तलवार को यहां पर साफ करता है, और बिचन को वापस मयान में डाल देता है, वो वींग से कहता है, वींग, I'm sorry, मैं तुमसे एक बात चुपाई थी, वींग कहता है, आप मुझसे कितनी सारी बाते चुपाएंगे, पहले आप मुझे पसंद करते हैं, यह चुपाया, आप ही लेन आप छूट बोलके मुझसे क्यों मिलते थे, यहां पर हेंगवंजन चुप हो जाते हैं, और नीचे देखने लगते हैं, जो वींग को देखता है, और कहता है, अभी इन सब बातों का कोई भी मतलब नहीं है, प्लीज, पहले इस बाइवुजियन को हमें जैसे दैसे करके द यहां पर बाइवुजियन को जल से जल जल जलाने के लिए और उसे मारने के लिए कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं था कि इस पूरी कल्टिवेशन दुनिया में बाइवुजियन अकीला इंसान था जो विलन हो, या बाइवुजियन के इरादे कम ते कम बागी विलन से ठीक तो बाइवुजियन के जाने के बाद अब उन्हें कोई भी मात नहीं दे सकता, वो लोग जानते थे कि वो पहले बाइवुजियन के कंट्रोल में थे, जो दुनिया में शान्ती ही चाता था, लेकिन उसका करने का तरीका अलग था, उसका हेवन को इंसानी दुनिया और अब उन्हें तो यहां पर सकता चाहिए थी और ना जाने कितने लोग एक्टिवेट हो जाते हैं, बाइवुजियन की मोद को यह लोग सीक्रेट रखने की कुशिश करते हैं, और चुपचाप बाइवुजियन को जलाते हैं, लेकिन बाइवुजियन इतना बेवकुफ नही नहीं था, यहां पर उविसली उसके बहुत सारे गुपचर थे, जो कि यहां पर लोगों की बीच में रह की काम कर रहे थे, यह लोग सीक्रेट ली बाइवुजियन को जला देते हैं, उसकी एस्तियों को भी पूरी अच्छी तरीके से दफनाने की कोशिश की जाती हैं, क्य लाने लगाएं, विंग अभी भी कनफ्यूज था कि वो क्या करें, आखिर नवांग जी ने उससे इतना बड़ा जोट के बोला, वही लेंटूजी था, क्या जब लेंटूजी यहां पर विंग के सामने आ जाया करता था, और उस दिन जब वो अपना स्परिच्छल वेपन जून ने गया, तब भी यहां पर उसे याद आता है कि उसके साथ, उसके साथ हेंग अजून नहीं लेंटूजी था, लेंटूजी की बातें अक्सर उसे हेंग अजून की याद दिला दी थी, उसकी शिजून की याद दिला दी थी, अक्सर वो बिलकुल वैसे ही रियाक्ट करता था जैसे कि हेंगउन जुन करते हैं वो आखिर जोट के बोलता था जब हेंगउन जुन यहाँ पर दो साल के लिए गए थे तब तूजी भी गायब हो गया था और जब जब तूजी नहीं होता था तो हेंगउन जुन भी नहीं होते थे और कभी-कभी तूजी के होते वे उसने कभी भी हिंगुन जुन को नहीं देगा उसका दिमाग बहुत सारी चीज़े सोच के चक्रा रहा था कि आकिर मामला क्या है क्यों आकिर यहाँ पर हिंगुन जुन को जोट बुलना पड़ा विंग से कि वो लेंदूजी है और लेंदूजी का भीस बना कर उने क्यों मिलना पड़ा यहाँ पर विंग बहुत सारी चीज़े सोच रहा था तब भी उसके पास जो है वो लेंद शिचन आते हैं और यहाँ पर हमारा प्यारा सा लेंदूजी भी होता है जो कि बहुत ही छोटा प्यारा मासूम सा लग रहा था उसकी आंके बहुत प्योर एक बच्चे जैसी थी उसके गाल चबी चीक्स थे और वो बहुत क्योटली नीजे देख रहा था उसका सिर्ज जुका हुआ था विंग यहाँ पर बार बार कहता है शिजुन यह कैसा मजाक है और आप अभी भी बच्चे क्यों बने हुए है यहाँ पर कुछ भी जवाब लेंदूजी नहीं दे पाता विंग जो है वो लेंदूजी को अपनी गोदी में उठा लेता है वो उनके चीज छेड़ने लगता है तब ही यहाँ पर हैंग ओन जुन बोलते हैं इतना बड़ा टीचर जिससे देखते ही लोग खौफ से काप जाते हैं उसे विंग ने अपनी गोदी में उठाया हुआ है उनकी हसी छूट रही होती है तब ही यहाँ पर वांग जी कहता है ब्रदर आप क्यों हस रहे हैं यहाँ पर हैंग ओन जुन के चीक्स छेड़ने लगता है उन पर किस करने लगता है इस फॉर्म में तो मैं आपको किस कर सकता हूँ न आपसे मस्ती भी कर सकता हूँ तो यानि कि जब तूजी ने मुझसे शादी का पूछा था तो वो तूजी नहीं वो आप थे और स्प्रिच्छल वेपन के टाइम में भी किस तरह से वो साप और वो अजीब से मूँ वाली चीज़ ट्रैगन के मूँ वाली चीज़ जब भार आई थी तो वो भी आपको देखकर यानि कि वो पहचान गई थी कि आप कोई और नहीं बलके हिंगवन चुन है ओ माई गॉड और और आपने मुझे स्टार्टिंग में बचाया यानि कि आप मुझे हमेशा से जानते थे आप जानते थे मैं आपको अपना शिज़न चुन लोंगा शिज़न आपने लेंद दूसी बन के मुझे से दोस्ती कियों की यहाँ पर शिचन मुस्कुराते हैं और कहते हैं सरफ वांग जी तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाता था वी एक्चुली जब तुम यहाँ नहीं आये थे उससे पहले वांग जी एक बहुत बड़े देत्टे से लड़ा था जो कि यूनिकॉन को मरना चाता था जिसके अंडर उस देत्टे ने वांग जी पे ऐसा हमला किया था जिसकी विजस्स की कोर जो थी वो बहुत बुरी तरह से डैमेज हो सकती थी इसलिए एक बच्चे का जो रूप होता है ना जब इनसान उसमें ढल जाता है तो उसकी शरीर की प्रतिक्रिया और शरीर में जो रक्ट संचार होता है एनरजी भी जो संचार होती है वो बाकी लोगों के मुगामले बहुत कम होती है उस बच्चे को बहुत कम चीजों की जरूरत होती है और यहाँ पर वांग जी बहुत बुरी तरह से घायल हो गया था इसलिए वक्त वक्त पर वांग जी की जब spiritual energy बहुत जादा उसकी बड़ी body यूज़ करती थी तो उसे अपनी child form में आना होता था जिसकी वेज़े से वो अपनी golden core को बंद कर सकता था अपने बड़ी form में यानि कि अपने 30-32 साल की उमर वाले form में कोई इनसान अपनी उस उर्जा को यूज़ नहीं कर सकता वांग जी फिर भी अभी इतनी उमर का नहीं हुआ था लेकिन वांग जी की जो उमर थी जो की अलड़ी 24-26 साल के बीच में थी वांग जी उस उमर में इतनी ज़्यादा spiritual energy को अगर वो use करेगा तो उसको बहुत सारी नुकसान उठाना पड़ सकता है यहाँ पर वांग जी को अपने बच्पन की form में जाना पड़ता था जैसे कि वो बच्पन में दिखा करता था और वो wing को बताते हैं इससे वांग जी की core को damage नहीं हो सकता था लेकिन अभी भी वांग जी पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ था और बहुत बार unicorn को safe करने के लिए बहुत सारे लोगों से लड़ा करता था जिसकी वेज़े से उसकी energy exhaust हो जाती थी और वांग जी एक बच्चे में बदल जाता था अभी भी वांग जी को cultivate करने के लिए जब यहां से जाना पड़ा उसे एक बच्चे की form में ही यहां पर seclusion में जाना पड़ा था कि वो cultivate कर सके और वांग जी अपनी मर्जी से अपना रूप नहीं change करता था बल्कि वांग जी की जब spiritual energy exhaust होने लगती थी तब उसे अपना रूप change करना पड़ता था और जब भी वो रात के time अपना रूप change करके seclusion में जाया करता था चूवेनिंग उसकी help किया करता था यहाँ पर मुस्कुराते वे शिटन कहता है क्योंकि ऐसा पहले master चूवेनिंग के साथ भी हो चूवेनिंग से क्योंकि चूवेनिंग भी master चूवेनिंग एक time पर शिया सिनी बन जाते थे जब उनका रूप छोटा हुआ करता था और यहाँ पर मोरन जो था वो इसी तरह से शिया सिनी को अपना martial brother मानने लगा था जिस तरह से तुम यह पर वांगची को अपना brother मानने लगे थे और वांगची ने हमीशे तो में भी गगगग कहने से मना किया होगा जैसे कि मैं जानता हूँ इसमें वांगची की गलती नहीं उसकी spiritual energy जब जब कम होती थी वो एक बच्चे की form में बदल जाता है और spiritual energy कम भी नहीं जब exhaust होने लगे तो उसे अपनी core को ताकि उसकी core का key division न हो जाए तो इसके विज़र से उसे खुद को change करना पड़ता है यहाँ पर shocked रहता है और कहता है आपने मुझे पताया क्यों नहीं वांग जी केथा है मुझे शरम आती थी वांग जी के cheeks चेड़ने लगता है और कहता है शरम आती थी ओहाँ मेरे प्यारि को शरम आती थी आप बहुत प्यारे थी शुजन सच में मतलब मैं हमेशों चाता हूँ कि आप मुझसे तूजी बनके भी मिलते रहें मैं सच में याद नहीं रखना चाहता कि तूजी ही हैंगउन जुन है तूजी बहुत क्योट है तभी मेरी दीवी पिन भी आप दोनों के पास थी मैंने आपके पास देखा तो आपने कहा कि वो पिन आपकी मदर की है लायर पहली बार आपने मुझसे जूट बोला पहली ही नहीं कितनी बार आपने मुझसे जूट बोला अपना नाम अपनी आइडेंटिटी कितनी गलत बात है मैं नराज हूँ यहाँ पर बड़ी प्यार से वो वींग की तरफ देखते है अपने छोटे छोटे हाथों से वींग का चैरा पगड़ते है जो कि मुझसे नराज हो इसमें मेरी कोई गलती नहीं मेरी कोर अभी पूरी तरह से ठीक नहीं होई है वींग यहाँ पर उनकी नोस को पिंच करते हुए कहता है और वो उनकी लिप्स पे छोटे छोटे पे किस कर देता है वींग उन उसे देखते ही कहते हैं शेमलेस वींग कहता है लेकिन आप तो बच्चे हो ना और मुझे सच में आपका तूजी वाला फॉर्म बहुत पसंद है सच में मैं सोचता हूँ कि आपका बच्चपन ऐसा रहा होगा आप ऐसे इतनी क्यूट दिखते होंगे आपके जो बच्चे होंगे वो भी क्यूट I mean, I mean, कुछ नहीं यहाँ पर शेचन जोर जोर से हसने लगते हैं और कहते हैं मतलब तुम अपने और वांगची के बच्चों की बात कर रहे हो विंग इदर उदर मुग घुमाने लगता है वांगची के कान टामाटर की तरा लाल होने लगते हैं और यहाँ पर दोनों ही बहुत ज़ादा मैरस हो जाते हैं शिचन कहते हैं कोई नई बात नहीं मैं जानता हूँ इवन सब जानते हैं कि मेरा ब्रदर तुम्हें कितना प्यार करता है और मेरा ब्रदर तुम्हें हमेशा सही प्यार करता प्रोचेक्ट करता है था तुम्हारा सीक्रिट कीपर जो था वो वांग ची को ही बनाया गया था वो secretly तुम्हें प्रोटेक्ट करा था तुम्हारी पहले दिन में पहले दिन जब तुम गूसु में अंटर हुए उससे पहले ही वो तुमते नज़र रखे हुए था था कि by vision और बागी के evil दतें तुम्हें कभी भी नुकसान न पोचा पहे है विएंग यहाँ पर मन में सोचा होता है वो कितना बुद्दू था वो वांग ची के आगे पीछे पिरता रहता था और उसने कभी वांग ची के लिए वो feelings अपने मन में कभी देखनी ही नहीं चाही जो कि वांग ची के मन में day one से थी वो यहाँ पर तूजी को अपनी गोधी में जक्र लेता है और उसे क्यूटली हख करने लगता है और वो तूजी से कहता है कि अपनी अच्छे से दोनों तांगे खोल के उसे बड़ी प्यार से हख करे वो तूजी को कहता है कि क्या तो मेरी पद्दी चड़ोगे मतलब पीछे से एक दम से आओगे तूजी मना कर देता है विंग कहता है तो तुम्हें मेरी गोदी में चलना है वांग जी कुछ नहीं बोलता विंग यहाँ पर वांग जी को बहुत जादा टीस करने लगता है उसे गुद्गुदी करने लगता है क्योंकि उसे पता था तूजी की फॉर्म में वांग जी को बहुत जादा गुद्गुदी हो दी है वो वांग जी की पेट में भी गुद्गुदी करने लगता है और उसे पने सीने से लगा के रखता है literally यहाँ पर पहली बार ऐसा था कि कोई omega अपने alpha को गोदी मोटा के चल रहा हो यहाँ पर और सारे देख रहे थे कि विएंग कितने प्यारे तरीके से लहन्तूजी को अपनी गोदी में उठाया हूँ था कि कोई और नहीं बलकि इसके शिजन थे यहां पर वांग जी अपना मूँ छुपाए हुए वह वींग के शोल्डर पे अपना सिर रखे हुए थे तब ही चिरन अपना गला साफ करके कहते हैं वींग वांग जी कहां जा रहे हो वांग जी तो मूँ ठाके ही नहीं देखते क्यो चाहाँ पर मुशकराते ही चरन को भी मस्ति सूचती है क्योंकि वह जानते देखे कि वह वांग जी से बड़ी फोम में जब वह वह वांग जी से मजात नहीं कर सकते Calling message मजाथ करते वह अपने आथसी तोफ़ी निगालते यह और बड़ी कि तरफ कर कद ते हैं मुझे पता है बच्चों को टॉफी पसंद है वांग जी तुम ये खाना चाहोगे वांग जी और भी साधा शर्माने लगता है और वो कहता है अंकल वींग यहाँ पर वांग जी क्यों बड़ी प्यार से हक कर लेता है और फो हेड मास्टर यही तो कह रहे है टॉफी खाओगे वैसे मैं भी तो तुम हले कितनी सारी टॉफी लाता था यहाँ पर मुस्कुराते वे चरन कहते हैं तो अपनी इस फॉर्म में तुम अकसर वींग से मिला करते थे और तुम टॉफी पिखाते थे पच्पन में मैंने तुम्हें मना किया था ना वांग जी वांग जी कहता है मैं नहीं कहता था वींग अपने आप खिला देता था यहाँ पर वींग कहता है बदमाश तो तुमने मुझे कब बताया था कि तुम हेंगवन जुन हो यहाँ पर बहुत प्यारा सा कि उट सा सीन होता है सब के बीच में विंग हेंगोंजन को उनके अपने कमरे मिले जाता है यहाँ पर हेंगोंजन को वो जैसे ही जमीन पर मतलब उनके बेट पर बैठाते है विंग यहाँ पर हेंगोंजन अपनी जूते उतार देते हैं और वहाँ पर पर सुने लगते हैं लेकिन वींग महाँ से जाने लगता है तो हैंग जन उसका हाथ पकड़ गर लेते हैं मच जाओ ना क्यों? हैंगल जन केते हैं मैं एक बच्चे की फॉर्म में हूँ मैं बहुत छोटा हूँ और मेरा दिल भी मेरी हरकते भी और मेरी spiritual allergy एक बच्चे की तरह ही है मैं कोई भी अगर कुछ बुरा होता है तो मैं उसे संभाल नहीं पाऊंगा और आज से पहले चू एनिंग सर यानि के grand master चू मेरा ख्याल रखा कर देते हैं अब मैं चाहता हूँ कि तुम्हें पता है तो तुम मेरे पास रुक जाओ वीं वीं कहता है लेकिन एक omega और alpha का साथ रहना उमकी नहीं कुछ भी हो सकता है यह पर मुस्कुराते हूँ है मैं एक बच्चे की form में हूँ कुछ नहीं होगा यहाँ पर वीं शर्मा जाता है और कहता है यहाँ पर वीं कहता है ओ तो तुम बलश कर रहे हो वैसे एक बात बताओ शर्मा अब अब मुझे कभी सच क्यों नहीं बता दे यहाँ पर मुस्कुराते हूँ मांग जी कहता है क्योंकि मुझे नहीं पताता कि वीं को मेरी यह साइट कैसी लगेगी अगर वीं को बता चले कि उसके जो शिजुन है वो बहुत कमजोर है उन्हें शेकलूशन में जाना पड़ता है और कभी कभी spiritual energy exhaust होने पर मुझे इस form में आना पड़ता है मुझे लगता था तो यह सब जान लोगे तो मुझे अपना शिजुन ही मानोगे वीं कहता है तो आपने मुझे अपना disciple लेने से क्यों माना किया था तो यहाँ पर हेंगोंजन कहते हैं कि एक ऐसा teacher जिसे अपना रूप पतलना पड़े जिसे बच्चे की form में रहना पड़े रात को मुझे बच्चे में convert होना पड़ता था और जिसकी विज़ा से कितनी बार मुझे चाइल्ड केर में जाकर भी सोना पड़ा क्योंकि तुम वहाँ खिरके पर से देख रहे होते थे इवन तुम तो मुझे वह चाइल्ड सेक्शन में शुरू कर दी थी और तुम्हें लेंटूजी और हेंगवनचुन बनके मैं ही खत लिखा करता था मुझे बहुत अच्छा लगता था जब तुम मुझे अपनी शिज़ून की नजर से नहीं बलकि एक बच्चे की नजर से देखते थे तुम्हारे दिल में बच्चे बनके घूमना लेकिन जब से मैं तुम्हारा दोस्त बनने लगा मुझे बहुत अच्छा लगने लगा तुम हमेशा मुझे टौफी किलाते थे हमेशा मुझे टीस किया करते थे मेरे पीचे पीचे भागा करते थे और जब उस दिन मैंने सिंसेर्टी से तुम से शादी का बोला तो तुमने एक बच्चे की तरह ही मुझे समझाया और मुझे मना कर दिया लेकिन तुमने मुझे जूट नहीं का तुमने बोला कि तुम अपने शिजन से बहुत प्यार करते हो उनसे ही शादी करना चाते हो मुझे बहुत अच्छा लगता था जब तुम मेरे चाइल्ड रूप से मेरे एडल्ट हुट की भारे में तारीफे किया करते थे हाँ थोड़ी सी जलन होती थी कि उस मुमेंट तुम मेरे लिए मुझे ही रिजेक्ट करते थे लेकिन मुझे बहुत कुशी होती थी सच में मैं बहुत लगी हूँ कोई बात नहीए मैं इंज़र्ड हुआ मैं बच्चे में बदल जाता हूँ लेकिन उसमें भी मुझे तुम्हारे साथ वक्त बिताना बहुत अच्छा लगता है जब तुम मेरे लिए letter as a shizun तो मुझे letter लिखते थे लेकिन as a tuzi as a dose तो मुझे letter लिखा करते थे मुझे बहुत अच्छा लगता था तुम्हारे दोनों रूप तो मेरे दोनों रूप जो इनको तुमने सुईकार किया और तुम्हारे रूप जो एक दोस्त और एक स्टूजन की तरह था मुझे बहुत अच्छा लगता था जिस तरह से जब मैं वापस आया और तुम्हें लेंटूजी नहीं मिला तुम कैसे तड़प रहे थे अपने उस दोस्त से मिलने के लिए मैं उन दिनों अपना रूप बदल नहीं सकता था क्योंकि मेरी स्प्रिच्छल अनरजी एक्जास्ट नहीं हो रही थी लेकिन तुम लेंटूजी से मिलते थे तो तुम कितना खुश होते थे तुम्हें याद हैं लेंटूजी बनकर मैं तुम्हेरे साथ स्प्रिच्छल वेपन के लिए भी गया क्योंकि मेरी एनरजी उस वक्त एक्जास्ट थी और जब मुझे लगा कि वो सर्प कहीं तुम्हें नुक्सान न पुचा थे वो देथे तुम्हें कहीं हाम न कर दे वो डीमन तब मैं उसे खूरने लगा मैं तुम्हेरे सामने आ गया तुम हर मुवमेंट मुझे यही कह रहे थे कि काश वहाँ पर तुम्हेरे गुरू भी होते तो तुम्हें अच्छा लगता तुम्हें शिजन भी होते और मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि विंग मुझे दिल से मिस करता है विंग ने अगर मुझे अपना शिजुन माना विंग ने मुझे मेरा डिसाइपल बनने कि अगर उसने सोची तो उसने दिल से सारी चीज़े की और मुझे बहुत अच्छा लगता था और मुझे खुद से ही कभी-कभी अपने बाल रूप में जलन भी होने लगती थी कि विंग क्यों नहीं समझवाता कि मैं ही हेंग उन्जन हो और मैं ही दूजी हो विंग यहाँ पर दूजी को पैक से हग कर लेता है और वो कहता है मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ शिजुन मुझे आपके दोनों रूप अच्छे लगते हैं और अब तो मुझे यकीन है अगर कल को हमारी शादी हो दिया तो हमारे बच्चे भी लेंदूजी की तरह क्यूट होंगे और यहाँ पर हंग उन्जन और जात शर्माने लगते हैं तुम कितने शेमलेस हो गये हो और अगर क्यों कमेश मुझे बच देते हो आपढ़ेन यहाँ पर हंगवंजन जनकी कान लाल ह हो रही थे उनके कानों को चेड़ता है अपकी कान क्यों लाल हो रही है वांग जी यहाँ पर अपनी जदर लेता है अपने उपर ढख लेता है मुझे नहीं दा लिया है मैं सो रहा हूँ यहाँ पर वीं केता है आप जैसे ही चाइल्ड रूप में आये हैं आप बहुत जदा चाइल्लिश होगे हैं कभी आपने देखा है जब आप बड़े होते हैं तो आप बहुत स्टॉबन होते हैं लेकिन चैल्ड रूप में आपका वो मासूम सा चैरा आपकी मासूम सी चीज़े मुझे बहुत अट्रेक्ट करती हैं गुंचुन पहले मैं आपसे सरफ प्यार करता था अप मैं आपसे प्यार, महबबत, इश्क आपके लिए हर वो चीज़ फील करता हूँ और मुझे आज पता चला कि मेरे प्यार के साथ ही मेरी सबसे गहरी दोस्ती है और इस दुनिया में दोस्ती ऐसी चीज़ होती है जो कुंडली मिला कर नहीं होती जो उपर से बनकिया दी है और मैं बहुत कोश्यू हूं कि मुझे एक दोस्त मेरे प्यार के अंदर ही मिल चुका है I mean प्यार में दोस्ती होना और दोस्ती में प्यार होना कभी-कभी बहुत अच्छा होता है और मुझे मेरे प्यार से ही दोस्ती हो गई है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है हैं जो जो पीछे से उनी के पास जाकर सो जाता है वह दोनों के दोनों इसी तरह से सो जाते हैं ऐसे ही जब सुबह होती है तो हैं वापस से अपने बड़े अपने बड़े स्वरूप में बदल चुके थे वो हेंगों जुन बन चुके थे जब वो करवट लेते हैं तो वो देखते हैं कि पूरी रात वींग उन्हीं के पास हो गया था वो बड़े प्यासे हैं वींग के बालों के सलाते हैं और उसके फॉरेट पे किस करते हैं उन्हें बहुत अच्छा लग रहा था कि वींग ने बुरा नहीं माना और अगर उनके स्प्रिच्वल अनरजी एक्जॉस्ट होने पर उन्हें अगर बच्चा भी बनना बड़ा तो वींग ने उस रूप को भी बहुत प्यार से सुईकार किया है क्योंकि खामिया कभी भी हो सकती है और लाइफ में कोई भी प्रोब्रम मा सकती है ऐसे में अगर आपका प्यार आपके उस खामियों को आपको बारबर जताए और आपको ताने मारे तो इंसान को बुरा लग सकता है लेकिन विंग ने U Culture में एंग उन्जुन को सुपोर्ट किया है उन्हें समझा है, उनकी कम्जोरिओं को भी अपना है एंग उन्जुन को इतना प्रावड फील हो रहा थह न और इतना प्यारा रहा थोणे विंग पे कि वो सोय-्सोय विंग के चीक्स पर किस कर देते हैं मुझे किस करने लगे मुझे पता है आपके अलावा मुझे कोई किस नहीं कर सकता और एक लंतुसी वैसे वेलकम बैक आप दुबारा से अपनी स्प्रिचल अनरजी को अच्छे से कल जी वेट कर चुके हैं और आप दुबारा हैं वैसे मुझे लेंद उसी में भी बदले वे आप बुरे नहीं लगते हैं एंग जुन की काल लाल होते हैं और वो केता हैं नॉनसेंस चलो उठो कोई सो पूरी रात शिचन वहीं पर रुके हुए थे कि वींग और वांग जी के बीच कुछ हो ना जाएं वांग जी कहता हैं अंकल नहीं यह किया होगा बिल्कुल भी उन्हें मुझ पर यकीन नहीं है वींग कहता है अच्छा है न नहीं है वरना शादी से पहले कुछ हो जाएं तुम अलफाओं का क्या भरूसा? हैंगुन जुन जुन जो है, वो उसके माते पर हाथ मारते हो और कहते हैं कुछ भी, तुम कुछ भी सोच लेते हो वींग, यहाँ पर शिचन मुस्कराते हो और कहते हैं वींग, अब तुम्हें अपने रूम में जाना चाहिए और वांग जी, तुम, अब ठीक हो गए हो अंकल और मैं अब अपने रूम में जा सकते हैं वींग, तुम भी अपने रूम में जाके आराम करो मैं भी कर लेता हूँ यहाँ बैठे-बैठे, तुम दोनों को गाड़ करते-करते पुरी रात कब बित गई, मुझे बता ही नहीं चला गाइस मैं अपने चेप्टर के यहाँ खतम करते हूँ I hope आपको आज का पाट अच्छा लगाओ मेरी चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, बल आइकन को प्रेस करना बलकुल मत भूलेगा मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए, बब बाई